जय हिंद, स्वागत है आप सबका The Tathya News में। साथियों, पिछले काफ़ी लंबे समय से किसी पाकिस्तानी ने ऊपर से नीचे तक, चाहे आर्मी का हो चाहे कहीं का भी हो, उसने पाकिस्तान का नाम तक नहीं लिया है। आपने कहीं भी किसी भी मंच पर, इंटरनेशनल मंच पर सुना ही नहीं होगा कि कोई कश्मीरी या पाकिस्तानी जो है वो Kashmir का नाम ले रहा हो, क्योंकि असल में सिचुएशन ये है कि pakistan के लिए Kashmir लेना तो बहुत दूर की बात है, अगले 10 साल में pakistan पीओके को रिटेन कर पाता है, पीओके को अपने पास रख पाता है, वही बहुत बड़ी बात होगी। पूरी चीज़ क्या है उसकी तरफ आइए हम चलते हैं। उससे पहले चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें।
दोस्तों, pakistan का कोई ऐसा बड़ा नाम नहीं है, कोई ऐसा नेता नहीं है pakistan का जिसने दुनिया से यह गुहार ना लगाई हो कि तालिबान को आप मदद करिए, तालिबान को आप रिकॉग्नाइज करिए, तालिबान को आप एक नॉर्मल किस्म की सरकार मानिए, एक नॉर्मल किस्म की गवर्नमेंट मानिए। अब pakistan ये प्रचार क्यों कर रहा है, यह मैं पूछ सकता था, यह मैंने पूछा भी, लेकिन आज मैं यह नहीं कहूंगा। आज मेरा सवाल पाकिस्तानियों से कुछ और है। हामिद खान साहब एक बड़े मशहूर दिल्ली के शायर थे, वो आ,
देश को अस्तित्व में आने से लेकर अब तक सिर्फ और सिर्फ जिसके नाम पर वो, जिस टॉपिक पर वो देश चलता रहा, जिसके टॉपिक पर वो अलग-अलग देशों से कर्जा लेता रहा, मिडिल ईस्ट से और अलग-अलग देशों से कर्जा लेता रहा, अपने देश में आतंकी पालता रहा, वो सिर्फ और सिर्फ एक मुद्दा था Kashmir. pakistan जो था वो हम सोचें तो 70 साल में, पिछले आप pakistan का उठा के देखो, 70 साल में आप Kashmir हटा दो तो फिर उस pakistan देश में बचा ही क्या? कौन सा इन-, उन्होंने Kashmir के जितनी भी इनकी चीज़ें हुई, जितनी भी उन्होंने काम किए, वो सब Kashmir के इर्द गिर्द ही किए। कभी एक दौर था जब ये सोचते थे कि अमेरिका जो है हमको Kashmir फतेह करके देगा, Kashmir हमको दिलाएगा, वहाँ से इनका जो है वो पत्ता साफ हुआ। फिर इन्होंने जो है ये आतंकवादी को अलकायदा से लेकर सब कुछ इनके भरोसे आए कि शायद वो हमको Kashmir दिलवाएंगे। कोशिश तो हालांकि हुई, आतंकवादी गतिविधियाँ भी काफ़ी हुई, लेकिन जैसे तैसे जाके वो भी चीज़ फ्लॉप हो गई। फिर एक दौर आया जब pakistan सोचता रहा कि अब तो ये चाइना आ गया है, चाइना का तो यहाँ पे बॉर्डर भी लगता है, ये तो कुछ भी हो जाए ये हमें पक्का से पक्का Kashmir दिला देगा। हो वो भी चीज़ नहीं पाई। अब उनका खुद का हाईवे अटका पड़ा, उनका खुद का सी पी ई सी अटका पड़ा, वो लोग खुद परेशान घूम रहे हैं। उनकी तो फौज भी हालांकि हम देखें तो साल भर कुछ एक साल से कुछ समय महीने पहले आई और यहाँ पे कैसे मार खा के गई, कितने उनके सैनिक यहाँ से मरे। उसके बाद आखिरकार चीनी फौज को पीछे हटना पड़ा। उसके बाद फिर हम देखें, अब आपने एक बहुत ही ज़्यादा वायरल वीडियो देखा ही होगा जिसमें एक pakistan की जो पीटीआई पार्टी है इमरान खान की, उसकी प्रवक्ता ये तक बोल रहे थे कि तालिबान हमको फतेह करके देगा। वो काफ़ी वायरल वीडियो हुआ तो वो आपने देखा होगा।
अब इनका जो फ़िलहाल उम्मीद ये है, जो तालिबान से उम्मीद लगाए बैठे हैं, इसीलिए ये दुनिया भर में जा कर के जो है सपोर्ट भी कर रहे हैं तालिबान का, इसीलिए सपोर्ट कर रहे हैं कि इनको जो है Kashmir शायद मिल जाए। लेकिन ये सपना भी इनका जो है वो छन्न से टूटने वाला है बाकी इनके सपनों की तरह, क्योंकि तालिबान वहाँ का जो Kashmir दिलाना छोड़िए, फ़िलहाल ही टीटीपी के माध्यम से कितने इनके सैनिक मारे जा रहे हैं, दनादन दनादन इनके सैनिक मारता चला जा रहा है। अपने ये सैनिक नहीं बचा पा रहे हैं, तो वो चीज़ सपना कैसे ही पूरा होगा, वो बहुत ही दूर की बात है। आपकी क्या राय है नीचे comment करके बताएं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद।